दोस्तों, बॉलिवुड के सिंगम यानि के अजे देवगन को कौन नहीं जानता? आजे देवगन को बॉलिवुड का ओल राउंडर कहा जाता है, गोल माल का कॉमिक रोल हो या सिंगम का एक्शन अफ़तार? आजे देवगन हर रोल में बिल्कुल फिट निजर आते हैं. दोस्तों, आजे देवगन का जान में दो अप्रेल 1979 को दिली के एक पंजाबी परिवार में हुआ, आजे की पिता बॉलिवुड से गहरा नाता रखते हैं, आजे की पिता वीरू देवगन स्टन कोरियोग्राफर और एक्शन फिल्म निर्देशक थे, दोस्तों, आजे की मा वीना देवगन भी फिल्म निर्माता थी, आजे की शुरुआती पढ़ाई, सिल्वर बीच हाई स्कूल जुहू में हुई, इसके बाद आजे ने मीठी बाई, सांतक कॉलेज से दिख्री ली, आजे ने अपने करियर की शुरुआत, साल 1991 में आई फिल्म फूल और कांटे से ये फिल्म उस समय सुपर हिट रही, फिल्म में दो मोटरसाइकल पर रख कर किया गया, आजे का स्टाइंट आज भी लोगों को पसंद आता है, दोस्तों इस फिल्म के लिए आजे को फिल्म फियर का बेस्ट मेल डेबियो आबॉर्ड मिला, साल 1991 में ही आजे की फिल्म जिग की आपको बता दें, आजे और काजोल ने 1995 में पहली बार फिल्म हलचल में साथ में काम किया, फिल्मों के जानकार कहते हैं कि दोनों के बीच इसे फिल्म से प्यार पनब किया था, इसके बार 1995 में रिलीज हुई दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे ने काजोल को बड़ा स इस अफयर को शकले नहीं मिल पाई थी, इसके बाद अजे और काजोल ने फिर से प्यार तो होना ही था में एक साथ काम किया, इसे फिल्म के साथ दोनों के बीच बीच फिर से नजदीक्या बढ़ गई, और फिल्म खत्म होने तक दोनों ने شादी का फैस्ला कर लिया, फिल् दोस्तों आजे की बेटी का नाम न्यासा देवगन है न्यासा भी सब 16 साल की है लेकिन वो अपने लुक्स को लेकर सोशल मीडिया पर छाही रहती है न्यासा इंदिनों सिंगापॉर में अपनी पढ़ाई पूरी कर रही है काजोल भी बेटी न्यासा की तस्वीरे सोशल मीडि हमें जरूर दीजेगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए साथ ही बॉलिवोड की लेटेस खबरों के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले